हेलो बच्चों, JEE Mains के सेकंड अटेम्प्ट के लिए अब मात्र लगभग लगभग 10 दिन बचे हुए हैं और मेरे पास काफ़ी सारे बच्चों के पिछले कुछ दिनों से मैसेजेस आ रहे हैं कि सर मैं लक्ष्य बैच का स्टूडेंट हूं, मैं प्रयास बैच का स्टूडेंट हूं, मैं मंजिल बैच से पढ़ा हुआ हूं और सर हमने पूरी साल बहुत मन लगा करके पूरी मेहनत करी हुई है, पूरी ईमानदारी से मैंने मेहनत करी है और अब जो लास्ट दिन आ चुके हैं सर, अब मुझे थोड़ा सा डर लग रहा है, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है किस तरीके से मैं रिवाइज करूँ, क्या क्या पढ़ूं, कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, कौन से टॉपिक्स अनइम्पॉर्टेंट हैं, क्या चीज़ मुझे पढ़नी चाहिए, क्या चीज़ छोड़नी चाहिए। इतने कम टाइम में इतना बड़ा सिलेबस है कि उसको किस तरीके से कवर किया जाए। तो इन्हीं सारी प्रॉब्लम्स के लिए बेटा आज मैं आपके सामने कुछ ऐसी ट्रिक्स लेकर के आया हूं, कुछ ऐसी रिवीजन की टेक्निक्स लेकर के आया हूं जिनकी हेल्प से आपके जो JEE Mains के अटेम्प्ट में मार्क्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव होंगे। ये ट्रिक्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, केवल मेंस में ही नहीं एडवांस में भी आपके काफ़ी काम आने वाली हैं। ये बता दूं कि ये जो ट्रिक्स हैं मेरी खुद की ट्राइड एंड टेस्टेड टेक्निक्स हैं, ठीक है। तो इनकी हेल्प से मैंने आईआईटी JEE के एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर किया था और मैंने क्वालिफाई किया था, ठीक है। तो भाई ऐसा है कि अब आखिर बात आती है कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं और किस तरीके से हम उनको टैकल करेंगे। तो सबसे पहली जो दिक्कत बच्चों के सामने आती है, सर इतना बड़ा सिलेबस है, अब हम इसको रिवाइज कैसे करें, ठीक है। तो पहली जो चीज है it is quick revision. अब क्विक रिवीजन करने के दो तरीके होते हैं। एक तो तरीका होता है कि आप जो है अपनी कॉपी उठा लो, इस तरीके से आप रिवाइज करो, या फिर तरीका होता है कई सारे बच्चे कुछ शॉर्ट नोट्स बना करके रखे होते हैं, उनसे आप रिवाइज कर सकते हो। तो कुछ टेक्निक्स बता रहा हूं, अलग-अलग टेक्निक्स। पहली चीज आपको रिवाइज करने के लिए हेल्प कर सकती है, एक है शॉर्ट नोट्स। अगर आपने बनाए हैं तो ही इसको यूज करना, अदरवाइज शॉर्ट नोट्स को आप यूज नहीं करेंगे। अगर आप किसी और के शॉर्ट नोट्स से रिवाइज करने की कोशिश करेंगे ना यार, तो भैया वही वाली बात हो गई यार कि गर्लफ्रेंड किसी और की है और एंजॉय खुद करना चाह रहे हो, तो वो चीज नहीं होती है ना यार, ठीक है। तो भाई यूज या revise, revise only if notes are prepared by you, ठीक है, अदरवाइज ये आपके लिए यूजफुल नहीं रहने वाले हैं, ठीक है। दूसरा तरीका है और मैं सबसे इफिशिएंट तरीका अब आपको बताता हूं, जो है आपके टेस्ट, रिवाइज थ्रू टेस्ट। लेकिन रिवीजन के लिए ऐसा नहीं कि केवल टेस्ट देना जरूरी है, ठीक है। रिवीजन उन टेस्ट पेपर से किस तरीके से किया जाता है वो भी आपका बहुत ज्यादा जरूरी है। और यहां पर पीडब्ल्यू आपके साथ किस तरीके से हेल्प कर रहा है, मैं आपके साथ किस तरीके से हेल्प करूंगा, आपके रिवीजन को हम किस तरीके से और एक्सेलरेट कर सकते हैं उसके बारे में भी अभी थोड़ी देर में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो टेस्ट के थ्रू किस तरीके से हम रिवाइज कर सकते हैं, तो भाई टेस्ट जितने भी, अब देखिए यार, आप अभी टेस्ट दे रहे हो, पीडब्ल्यू के पास बहुत सारे इनफाइनाइट प्रैक्टिस है, कई सारे टेस्ट पेपर्स हैं, आप प्रैक्टिस कर रहे हो, या मैंने कहा यार आप पीडब्ल्यू के स्टूडेंट नहीं भी हो, ठीक है, आप कहीं से भी क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो, इससे फर्क नहीं पड़ता है आप किस जगह का क्वेश्चन पेपर ले रहे हो, क्या मॉड्यूल यूज कर रहे हो। अब रिवाइज कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। आपके पास किसी भी जगह से कोई टेस्ट पेपर आया, ठीक है, सपोज करो आपके पास एक टेस्ट पेपर आ गया। अब ये टेस्ट पेपर मैं आपको पहले बता दूं कि ये मेरा पर्सनल फेवरेट और ये मेरा खुद का यूज किया हुआ तरीका है, ठीक है। तो आईआईटी जेईई के दो दिन पहले मैंने पूरा सिलेबस किस तरीके से बहुत जल्दी और बहुत कम टाइम में रिवाइज किया था, साथ में कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं उनको मैंने कैसे पकड़ा था, ठीक है। तो उसके लिए मैंने ये टेस्ट का सहारा लिया था। तो टेस्ट का क्या सहारा लिया था मैं आपको बता दूं। तो मैंने सबसे पहले क्या किया था, सॉल्व किया था। कोई भी ऐसे, अ, टेस्ट पेपर लिया, मैंने उसमें फिजिक्स लगाई, ठीक है, तो क्वेश्चन पेपर लगाया और उसको सॉल्व करने लगा, ठीक है। लेकिन मैंने पूरा तीन घंटे पेपर सॉल्व नहीं किया क्योंकि अब मेरे पास उतना टाइम नहीं था, ठीक है। आखिरी के पांच दिन बच रहे हैं, आखिरी के दो दिन बच रहे हैं, इसमें आपके पास पूरा तीन घंटे बैठ करके आपका माइंडसेट ही उतना नहीं रहता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पूरा टेस्ट पेपर नहीं देना चाहिए था, देना चाहिए, लेकिन इसकी स्ट्रेटजी में थोड़ा सा मैंने ट्वीक किया था, ठीक है। तो पहले मैंने क्वेश्चन सॉल्व किए, solve questions from test paper, ठीक है। जो भी आपके पे, पे पास पेपर हाथ लग जाए, ठीक है, कोई भी JEE Mains का पेपर आपके पास हाथ लग जाए, उस पेपर से अगर नहीं मिल रहे हैं तो आप इंटरनेट से जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, कई सारे मॉक टेस्ट हैं, आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वो टेस्ट पेपर आपने डाउनलोड किया और आप उनको सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। अब जाहिर सी बात है यार कि आप जब क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो, फॉर एग्जांपल अगर मैं फिजिक्स की बात करूं, आपके पास तीस क्वेश्चंस हैं, आपको तीस क्वेश्चन लगाने हैं। क्वेश्चन नंबर वन से आपने शुरू किया, सारे क्वेश्चन आप पर, there is a probability, मैं चाहता हूं कि सारे क्वेश्चन बने, लेकिन जाहिर सी बात है कि आपको कुछ क्वेश्चंस में प्रॉब्लम आएगी। अब प्रॉब्लम दो तरीके की होती है, एक तो होता है कि सर क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा, दूसरा जो मेजर प्रॉब्लम होता है ना वो ये होता है कि सर वो फॉर्मूला याद नहीं आ रहा है जो मैग्नेटिज्म एंड मैटर में पढ़ा हुआ था, या मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म में एक फॉर्मूला पढ़ा था कि एक चार्ज पर फोर्स क्या लगता है, सर मुझे वो फॉर्मूला, अगर वो फॉर्मूला याद आ गया सर क्वेश्चन फटाक से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सर मुझे ऑल्टरनेटिंग करंट में ये याद नहीं आ रहा है कि कैपेसिटर जो है, कैपेसिटर का करंट लैग करता है या लीड करता है, ठीक है। तो ऐसे ट्रिवियल से क्वेश्चन, मतलब बहुत वन लाइनर वाली चीज है, मतलब आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है, आपको यह भी पता है कि क्वेश्चन किस चैप्टर का है, किस टॉपिक का है, ठीक है, बस आपको यह याद नहीं आ रहा है कि उसको अटेम्प्ट क्या करना है, वो फॉर्मूला क्या था, ठीक है, आपको बस वो याद नहीं आ रहा। अगर कोई आपको फॉर्मूला बता दे, वो कहते हैं ना यार कि जब आप क्वेश्चन पेपर दे रहे हो या कुछ वो चीज दे रहे हो, आपको एक जरा सी हिंट चाहिए होती है कि सर अगर मुझे वो पहली एक लाइन पता चल जाए ना तो आंसर तो मैं पूरा एक पेज का लिख करके आ जाऊंगा, बस वो एक पहली लाइन याद नहीं आ रही कि शुरुआत कहां से करनी है, ठीक है। तो एक तो होता है कि कुछ भी समझ में ना आए, दूसरी चीज होती है कि फॉर्मूले भूल गए, ठीक है, तो फॉरगॉटन फॉर्मूला, कोई आप फॉर्मूला भूल गए हो या कोई आप जो भी ट्रिक है वो भूल गए हो, ठीक है। तो अब आपको पूरा पेपर एंड होने तक वेट नहीं करना है, पूरा पेपर एंड होने तक वेट करोगे तो, तो वो क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगी ना यार, ठीक है। आप तुरंत उस पेपर को वहीं रोकिए, अपने नोट्स उठाइए और उस नोट्स में आप देखिए कि वो फॉर्मूला क्या है। यहां पर आपके नोट्स आपके लिए बहुत ज्यादा, जो क्लास में आपने नोट्स पढ़े हैं, जो आपने वन शॉट में आपने डिटेल्ड नोट्स बनाए हैं, वो डिटेल्ड नोट्स उठाइए और सिर्फ और सिर्फ उस पार्ट को खोलिए, उस फॉर्मूले को ढूंढिए जो आप भूल रहे हो, ठीक है। और साथ साथ में एक और काम करना है, जब आप रिवाइज करो, जब आपने वो कॉपी खोली तो वहां पे जो फॉर्मूला था उसको एक बार हाईलाइट और कर लेना, सो that अगली बार जब आप आओगे तो आपको वो फॉर्मूला जल्दी दिख जाएगा, ठीक है। तो नोट से फॉर्मूला उठाओ और सॉल्व कर दो, ठीक है, सॉल्व करो, आगे बढ़ो, सेकंड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन देखो, इस तरीके से आप न्यूमेरिकल्स इजीली सॉल्व कर पाओगे। साथ ही साथ में मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, पूरे सिलेबस में सारे टॉपिक्स इक्वली इंपॉर्टेंट नहीं हैं। आप धीमे धीमे जब आप क्वेश्चन लगाते जाएंगे, आप जैसे चार या पांच पेपर भी लगाओगे ना, आपको समझ में आने लगेगा यार कि एक ही ऐसा फॉर्मूला है जो कई बार यूज हो रहा है, कई बार JEE Mains में पूछा जा रहा है, तो आप वो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेस को निकाल पाओगे, ठीक है। दूसरी चीज क्या है, कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा, ठीक है, लिख ही देता हूं यार, कुछ पल्ले नहीं पड़ा कि क्वेश्चन में क्या लिखा है, क्या बोलना चाह रहा है, किस टॉपिक का क्वेश्चन है, किस चैप्टर का क्वेश्चन है, सर समझ में ही नहीं आ रहा, ठीक है। ऐसी भी कई बार प्रॉब्लम आती है। तो ऐसे केस में उस क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन देखो। अब आप नोट्स से उठा, अब पता ही नहीं किस चैप्टर का, तो क्या करोगे, ठीक है। तो इस केस में सॉल्यूशन खोलो और उसका सॉल्यूशन देखो। और केवल देख भाई, हाल के हाल हर क्वेश्चन, किसी क्वेश्चन के लिए पेंडिंग मत छोड़ना कि नहीं नहीं पूरा चैप्टर कर मैं देख, मैं आधे घंटे में करना है, उसके बाद एक घंटे में करूंगा, फिर मैं उसके बाद सॉल्यूशन देखूंगा, नहीं, ठीक है। आपके पास क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जो टाइम है हर क्वेश्चन के लिए आप बस तीन मिनट का टाइम अपने लिए रख सकते हो। दो मिनट जनरली टाइम होता है, आप दो मिनट से एक मिनट एक्सटेंड करके ही रख रहे हो। हालांकि कोशिश करो कि आप तीन मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर ही सॉल्व कर दो, ठीक है। तो दो मिनट आपके पास टाइम मान लो, ठीक है, आप एक मिनट, एक मिनट एक्सटेंड ही किया है, तो आप जब क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो टू मिनट, थ्री मिनट्स पर क्वेश्चन, इससे ज्यादा इससे ज्यादा किसी क्वेश्चन पर आपको अटके हुए नहीं रहना है। अगर आप किसी क्वेश्चन में बहुत ज्यादा अटक रहे हो भाई तो आगे बढ़ जाओ, उसका सॉल्यूशन देखो, या या तो फॉर्मूला देखोगे या सॉल्यूशन देखोगे, ठीक है। अगर आपको बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है। लेकिन एक और चीज बता दूं, इसमें कई सारे बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं और ये सर ये टॉपिक का ऐसा ऐसा क्वेश्चन है, ये ऐसे ऐसे हो जाएगा और सर हो गया, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो किसी भी क्वेश्चन को अगर आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन आप पर बन जाएगा, और अगर आपको लग रहा है कि बिल्कुल, देख यार एक क्वेश्चन होता है बिल्कुल टप्पा क्वेश्चन, मतलब एक लाइन में हो गया आंसर, ठीक है, वो एक चीज होती है। एक क्वेश्चन होता है कि नहीं मुझे बन जाएगा लेकिन कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो उस क्वेश्चन को ये मत छोड़ना कि नहीं हाँ हाँ हो गया। मतलब कई बार बच्चे ऐसा होता है पेन नहीं चलाना चाहते, तो बेटा पेन तो तुझे चलाना पड़ेगा, चाहे वो फिजिक्स हो चाहे वो मैथ्स हो। केमिस्ट्री में कई बार ऐसा होता है कि बिना पेन चलाए आंसर आ जाते हैं, लेकिन फिजिकल केमिस्ट्री के क्वेश्चंस भी आपको पेन चला करके करने पड़ेंगे, और उसकी प्रैक्टिस आप सिर्फ तभी कर पाओगे जब आप यहां पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। तो जिन क्वेश्चंस को आप देख रहे हो आपको बन जाए, अब लग रहा है बड़ा ईजी सा क्वेश्चन है, तो बनाओ उसको, ठीक है, उसको इत्तेफाक के सहारे मत छोड़ के नहीं नहीं बन जाएगा ऐसे मत छोड़, ठीक है। होगा क्या, अगर इस क्वेश्चन में कहीं कोई लर्निंग हुई, अगर उस क्वेश्चन में कहीं ऐसी चीज हुई कि आप कुछ सिली मिस्टेक कर रहे हो तो आप मिस कर जाओगे। अगर उसको आपने देख के बोला हाँ बन जाएगा तो फिर आप वो मिस कर जाओगे, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको सॉल्व करना है। There is a probability कि हो सकता है सब कुछ सही करने के बाद भी आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाए, ठीक है। जितनी ज्यादा क्वेश्चन, जितनी ज्यादा कैलकुलेशन आज के टाइम पर करेगा, तेरी मिस्टेक्स उतनी कम हो जाएंगी। तो बेटा अब ये लास्ट टाइम पर वो होता है ना कि आखिरी का ओवर चल रहा है यार, और अभी सिक्सर मारने का टाइम है, तो अब तुझे ये नहीं सोचना कि हाँ अरे लास्ट ओवर में बीस रन चाहिए, अरे बन जाएंगे, जीत उसमें जीत ही जाएंगे, उसमें क्या है, ठीक है। नहीं नहीं, जब खेलेगा नहीं तब तक नहीं समझ में आएगा, हो सकता है यार आउट हो जाए भाई, ठीक है। तो इसीलिए इसीलिए प्रैक्टिस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितना ज्यादा तू आज के दिन प्रैक्टिस करेगा, कल जो पेपर होगा उसमें तू उतना कंफर्टेबल फील करेगा, उतना ज्यादा अवेयर होगा चीजों के बारे में, और जो गलतियां यहां करेगा ना वो गलतियां वहां नहीं करेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन पेपर रिवाइज करने का, या मतलब बेसिकली अगर बोलूं रिवाइज करने का सबसे फास्टेस्ट तरीका जो मुझे पता है वो ये है कि आप टेस्ट के थ्रू रिवाइज कीजिए, जहां गलती करें वहां पर, या जहां कोई चीज भूल है वहां तुरंत उसका सॉल्यूशन उठा करके देखें, एंड तक वेट नहीं करना है, ठीक है। शॉर्ट नोट्स अच्छे हैं, काम करते हैं, लेकिन उन्हीं के लिए काम करते हैं जिन्होंने शॉर्ट नोट्स खुद से बनाए होते हैं, ठीक है। बाकियों के लिए ज्यादा काम के नहीं होते हैं। तो उम्मीद करता हूं इन टेक्निक से फायदा मिलेगा। अब आखिर में एक बोनस बात, ठीक है, आपको पीडब्ल्यू किस तरीके से हेल्प कर सकता है। तो भाई ऐसा है कि पता तो है ये कुछ दिनों में पेपर आने वाले हैं, ठीक है। हमने कई सारे वन शॉट क्लासेस ली हैं, कई सारे मैराथन सेशंस लिए हैं, जिनमें आपको बहुत डिटेल में सारे स्टेप, चैप्टर, सारे टॉपिक्स अच्छे से बताए गए हैं, ठीक है। अब इस बार हम क्या करेंगे, हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स, ठीक है। सिर्फ उन उन टॉपिक्स को, उन उन प्रॉब्लम्स को लिया जाएगा जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। तो साथ में मेरे और बाकी सभी टीचर्स के आप भी प्रैक्टिस कीजिएगा। हर क्वेश्चन को जब आप साथ में सॉल्व करेंगे, ठीक है, सेम इसी टेक्निक पर, सेम इसी पैटर्न पर हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो जब मैं क्वेश्चंस को सॉल्व कराऊंगा तो आपको भी समझ में आएगा आप कहां पर मिस कर रहे थे, कौन सा वो फॉर्मूला था जो हम भूल रहे थे, ठीक है। तो उन फॉर्मुलेस को उठाएंगे, उन फॉर्मुलेस को रिवाइज करेंगे, पूरे एग्जाम ओरिएंटेड तरीके से जब हम चीजों को रिवाइज करेंगे। और फिर से बोल रहा हूं, केवल और केवल जो इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं, केवल और केवल हमें जो लगता है कि यार ये क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं, हम उनकी प्रैक्टिस आपको ज्यादा कराना चाहेंगे, ठीक है। तो साथ में प्रैक्टिस करेंगे यार। तो कई बार ऐसा होता है कि जो सवाल जैसा कि हमेशा होता आया है, जो पढ़ के जाते हैं वही एग्जाम में आता है, ठीक है। तो यार there is a very high probability कि जो सवाल आप यहां पर करके जाएंगे वो आपको वहां पर भी एग्जाम में दिखाई देंगे। तो हम साथ में प्रैक्टिस भी करेंगे यार। तो जब तक आपके वो वन शॉट शुरू नहीं हो रहे हैं, आप खुद से जितनी क्वेश्चन, जितने ज्यादा टेस्ट पेपर हो सकते हैं उतने ज्यादा टेस्ट पेपर्स लगाओ। इस स्ट्रेटजी के साथ लगाओगे तो आपका मार्क्स भी इंप्रूव होंगे और रैंक भी इंप्रूव होगी, ठीक है। चले यार, तो उम्मीद करता हूं कि ये सेशन आज का यूजफुल रहा होगा, आप इससे फायदा उठाएंगे। All the best, thank you.